आज हमने लाए आप लोगों की स्पेशल वाला sandwich. सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी ज़रूर दबाएँ ताकि पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। नमस्ते दोस्तों, welcome back. आज हमने लाए हैं आप लोगों के लिए sandwich. आप लोगों ने बहुत सारे sandwich खाए होंगे, लेकिन आज हमने लाए हैं आप लोगों की स्पेशल वाला sandwich. क्या आपको पता है? वो है dhingri sandwich. Dhingri sandwich kaise banate hain, आइए दोस्तों बनाते हैं। हमारे वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए। सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी ज़रूर दबाएँ ताकि पहला नोटिफिकेशन आपको मिले और हमारे वीडियो को एक लाइक। आइए चलते हैं।
देखिए दोस्तों, हमें पहले ढिंगरी को फ्राई करना है। हमने यहाँ पर dhingri mushroom को ये थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डालकर इसको फ्राई कर रहे हैं ताकि इसका mushroom का कच्चापन हट जाए। हमारा sandwich में इसका टेस्ट अच्छा है, इसलिए हम यहाँ पर थोड़े देर तक ऊपर नीचे कर कर दोनों तरफ से इसको फ्राई करेंगे। dhingri mushroom का स्टेम को इसको अच्छे से हम इसको दबा लेते हैं ताकि इसका पानी निकल जाए, अच्छे से फ्राई हो जाए। देखिए हमारा फ्राई अच्छे से हो गया है। अब इसको प्लेट को निकाल लेते हैं। हमने इसको दोनों तरफ से इसको फ्राई कर लिए हैं। हमने उसी तवा में थोड़ा तेल डालकर वन टेबलस्पून ऑयल लिए हैं, उसमें कटा हुआ कैप्सिकम लिए थे, उसको डाल रहे हैं। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल लेते हैं स्वाद मुताबिक। हमें बस इसको फ्राई करने के लिए थोड़ा सा वन फोर्थ नमक डालकर इसको थोड़े देर तक फ्राई करेंगे ताकि इसका कच्चापन हट जाए। हमारा कैप्सिकम अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। sandwich बनाने के लिए हमने यहाँ पर ब्राउन ब्रेड लिए हैं, इसका बाहर का हिस्सा कट करके निकाल लिए हैं। चॉप किया हुआ टमाटर लिए हैं, चॉप किया हुआ ओनियन लिए हैं और tingri mushroom लिए हैं और कैप्सिकम लिए हैं। हमें ये सब चीज़ चाहिए। इसके साथ साथ हमें चाहिए धनिया का ग्रीन चटनी, हमने यहाँ पर बनाई है, इसको लिए हैं। एक प्लेट लेते हैं, प्लेट में ब्राउन ब्रेड को ले लिए। अब यहाँ पर ग्रीन चटनी जो बनाए थे उसी को यहाँ पर लगा रहे हैं ब्रेड में। अब यहाँ पर कटा हुआ टमाटो को लिए। आप चाहे तो टमाटो को राउंड जैसे कट करते हैं उसी तरह आप ले सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर छोटा-छोटा हिस्सा बनाए हैं टमाटो का। कटा हुआ प्याज को डाल रहे हैं।
अब dhingri mushroom को रखेंगे, उसके ऊपर ब्रेड का और एक हिस्सा रखकर sandwich बना सकते हैं। आप इसी तरह बना सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर थोड़ा डिफरेंट तरीके से बना रहे हैं, इसलिए यहाँ पर dhingri mushroom के बाद थोड़ा सा चाट मसाला डाल रहे हैं। उसके बाद थोड़ा सा कैप्सिकम जो फ्राई किए थे उसको रख रहे हैं यहाँ पर।
कैप्सिकम डाल दिए। अब यहाँ पर थोड़ा सा टमाटो केचप और एक ब्रेड का हिस्सा लेंगे। उसके ऊपर थोड़ा सा ग्रीन चटनी और टमाटो केचप को अच्छे से लगा लेते हैं। देखिए, हमने दोनों चटनी को अच्छे से लगा लिए। अब इसका कवर कर लेते हैं। देखिए, हमारा sandwich बन गया। इसी तरह हम बाकी sandwich भी बना लेते हैं। देखिए, हमारा sandwich अच्छे से बन गया है। इसी तरह हम बाकी sandwich भी बना लेते हैं। अब तावे लेते हैं या पैन लीजिए। अब यहाँ पर देसी घी लगा रहे हैं। इसमें अब पैन में या तावे में आप जिसमें भी फ्राई कर सकते हैं। हम यहाँ पर sandwich को थोड़ा सा फ्राई करेंगे देसी घी में। दोनों तरफ़ से हमें फ्राई करना है। अब थोड़ा और घी लेते हैं। थोड़ा घी उसके sandwich के ऊपर लगाएँगे ताकि अच्छे से फ्राई हो जाए। देखिए कितने ब्राउन ब्राउन भी हो गए। हमने यहाँ पर ब्राउन ब्रेड लिए हैं, आप चाहे तो वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। हमारा sandwich अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। हमारा sandwich बनके रेडी है। अब इसको बीच से कट कर लेते हैं। अच्छे से पकड़ के थोड़ा कट कर लेते हैं। हमारा sandwich बनके रेडी है। आइए दोस्तों प्लेटिंग कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमारा dhingri sandwich रेडी है। आइए दोस्तों खाते हैं। ऐसे नए नए रेसिपी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी ज़रूर दबाएँ ताकि पहला नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। हमारे वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए।
Healthy and tasty dhingri sandwich ready है। आइए दोस्तों खाते हैं, खुद खाते हैं, सबको खिलाते हैं नया रेसिपी।
हमारे वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए। Thank you for watching.